Welcome to exam Sahpathi. आज के इस क्लास में हम लोग उत्तर प्रदेश के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को देखेंगे। इसका पहला पार्ट हम लोग कर चुके हैं, ये हमारा आपका दूसरा पार्ट है, ठीक है ना। तो अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो आप यहाँ पे क्लिक करके देख सकते हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हैं तो यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो ये हमारे January से June 2022 तक के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हैं उत्तर प्रदेश विशेष, ठीक है ना। तो पहला है हमारा उत्तर प्रदेश के किन दो शहरों में Tata power renewable energy limited के द्वारा 50-50 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजनाएँ स्थापित की जाएंगी। तो 50-50 मेगावाट की जो है आपकी सौर ऊर्जा परियोजनाएं कहाँ पे स्थापित होंगी? 50 मेगावाट की प्रयागराज में और 50 मेगावाट की बांदा में। कौन स्थापित करेगा? तो ये करेगा आपका Tata power renewable energy limited. Next हमारा है, हाल ही में इकतालीसवें हुनर हाट 2022 का आयोजन उत्तर प्रदेश के किस शहर में किया गया? तो ये आपका इकतालीसवां हुनर हाट था जिसका जो है आयोजन किया गया आपके आगरा शहर में। चालीसवें हुनर हाट का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो वो किया गया था आपका मुंबई में, ठीक है ना। तो ये आपका इकतालीसवां हुनर हाट है जिसका आयोजन कहाँ पे किया गया? तो ये किया गया है आपके आगरा शहर में, ओके। इसके अलावा आगरा से संबंधित एक और क्वेश्चन आप देखिए, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम अपनाने वाला भारत का पहला शहर बन गया है? और वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम में सहायता कौन करेगा? तो सहायता करेगा हमारा नीदरलैंड, ठीक है। तो नीदरलैंड की सहायता से ये जो है किया गया है वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम। और किस शहर में ये किया गया है? तो ये है आपका आगरा शहर, ओके। आईपीएल 2022 में शामिल लखनऊ सुपर जायंट्स टीम के मालिक कौन है? तो लखनऊ सुपर जायंट्स टीम इस बार शामिल हुई थी, ठीक है ना। और इसके कप्तान कौन थे ये आप लोग कमेंट करके बता दीजिए, ठीक। तो इसके मालिक कौन थे? तो इसके मालिक थे आपके आरपी संजीव गोयनका ग्रुप, ठीक है, आरपीएसजी। तो ये जो है इस कंपनी इस इस जो है टीम के मालिक थे, कौन सी? लखनऊ सुपर जायंट्स टीम, जो कि आपके उत्तर प्रदेश से संबंधित है। नेक्स्ट हमारा है राष्ट्रीय पैरा टेबल टेनिस चैंपियनशिप 2022 उत्तर प्रदेश के किस महिला खिलाड़ी ने जो है इसमें स्वर्ण पदक जीता है? तो राष्ट्रीय पैरा टेबल टेनिस है, ठीक है ना, यानी कि विकलांगों के लिए जो आपका टेबल टेनिस होता है, चैंपियनशिप हुई राष्ट्रीय स्तर की। और इसमें जो है प्राची पांडे जो कि आपकी कानपुर की हैं, इन्होंने जो है स्वर्ण पदक जीत लिया है, ओके। भारत की पहली पैरा बैडमिंटन अकादमी कहाँ पे स्थापित की जाएगी? तो जो आपकी पैरा बैडमिंटन अकादमी है ये स्थापित की जाएगी आपके लखनऊ उत्तर प्रदेश में, ठीक है ना। तो लखनऊ में आपका पहली जो है पैरा बैडमिंटन अकादमी स्थापित की जाएगी। उत्तर प्रदेश के किस विश्वविद्यालय में फैमिली कोर्ट स्थापित किया जाएगा? तो फैमिली कोर्ट जो है ये स्थापित किया जाएगा आपके लखनऊ विश्वविद्यालय में, ठीक है ना। तो पहली बार विश्वविद्यालय में आपके फैमिली कोर्ट स्थापित किया जा रहा है कहाँ पे? लखनऊ विश्वविद्यालय में।
नेक्स्ट हमारा है भारतीय नौसेना के जहाज आईएनएस गोमती के लिए उत्तर प्रदेश के किस शहर में शौर्य मेमोरियल संग्रहालय की स्थापना की जाएगी? तो आईएनएस गोमती को अभी हाल ही में सेवा मुक्त किया गया, ठीक है ना, और इसके लिए उत्तर प्रदेश के लखनऊ में शौर्य मेमोरियल संग्रहालय की स्थापना की जाएगी। तो आपसे पूछा जा सकता है कि शौर्य मेमोरियल संग्रहालय में कौन सा जो है भारतीय नौसेना के जहाज़ की का संग्रहालय है, तो ये आपके आईएनएस गोमती का संग्रहालय है। ओके, नेक्स्ट हमारा है पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने बखीरा वन्यजीव अभयारण्य को उत्तर प्रदेश का दसवां रामसर साइट घोषित किया है। तो उत्तर प्रदेश में कुल रामसर साइट्स कितने हैं ये तो आपको याद रखना है। तो कुल जो है दस रामसर साइट्स हो गए हैं उत्तर प्रदेश में, और भारत में किसी राज्य में सबसे ज़्यादा रामसर साइट किस राज्य में है, तो वो आपके उत्तर प्रदेश से हैं, ठीक है ना। तो अभी जो नया जोड़ा गया है वो आपका बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य है, और ये किस जिले में स्थित है, तो बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य आपके संत कबीर नगर जिले में स्थित है। इसके अलावा अगर आपसे पूछा जाएगा नौवां जो है जो जोड़ा गया था तो वो था आपका हैदरपुर झील, और ये मुजफ्फरपुर और बिजनौर की सीमा पर जो है स्थित है। तो अधिकतर आपको अगर मिलेगा तो ये आपके बिजनौर से, बिजनौर के पास में ही है, ठीक है ना, और इसकी मुजफ्फरपुर बिजनौर की सीमा पर स्थित है आपका हैदरपुर झील। ये आपका नौवां जोड़ा गया था। दसवां कौन सा जोड़ा गया? बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य, कहाँ पे? संत कबीर नगर। ओके, नेक्स्ट हमारा है उत्तर प्रदेश का पहला डॉल्फिन रिजर्व कहाँ पर बनाया गया है? तो डॉल्फिन रिजर्व जो बनाया गया है ये बनाया गया है हस्तिनापुर वन्य जीव अभ्यारण्य में, ठीक। तो हैदरपुर जो झील थी ये भी आपके हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य का ही पार्ट है, ठीक। तो पहला डॉल्फिन रिजर्व हस्तिनापुर वन्यजीव अभ्यारण्य में। और अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इस वर्ष जो है डॉल्फिन दिवस कब से मनाए जाने की घोषणा की गई है, तो ये है आपका पाँच अक्टूबर से जो है डॉल्फिन दिवस मनाए जाने की घोषणा करी गई है। हाल ही में पुरातत्व विभाग के द्वारा मणि पर्वत को विकसित करने के लिए 45 लाख रुपए आवंटित किए गए हैं। यह किस शहर में स्थित है? तो मणि पर्वत जो है इसका संबंध रामायण से संबंधित है, तो इसे जो है अयोध्या में ये स्थित है आपका मणि पर्वत, ठीक है ना। 45 लाख रुपए जो है इसके लिए आवंटित किए गए हैं मणि पर्वत को विकसित करने के लिए अयोध्या में। छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर द्वारा संरक्षित भारत टेक कंपनी द्वारा विकसित स्वदेशी सर्च इंजन का क्या नाम रखा गया है? तो ये आपकी छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कहाँ पे है? तो ये आपके कानपुर में है, और इसकी इंक्यूबेटेड कंपनी है आपकी भारत टेक कंपनी, ठीक है ना। तो भारत टेक कंपनी ने एक स्वदेशी सर्च इंजन बनाया है और इसका नाम रखा है भारत सर्च। तो सर्च इंजन यानी कि जैसे आपका गूगल होता है उसी तरह से आपका ये सर्च इंजन बनाया गया है जिसका नाम रखा गया है Bharat search. Babhaniyaon archaeological site कहाँ पर स्थित है, जहाँ पर हाल ही में की गई खुदाई में पुरातत्व अवशेष प्राप्त हुए हैं? तो पुरातत्व अवशेष आपके प्राप्त हुए हैं बभनियाओं आर्कियोलॉजिकल साइट में, और ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, उत्तर प्रदेश के राजा तालाब वाराणसी में स्थित है, ठीक है, बभनियाओं आर्कियोलॉजिकल साइट, ठीक है।
अगला हमारा है, किस घटना के 100 वर्ष पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले से पोस्टल स्टैंप जारी किया गया? तो 100 वर्ष किसके पूरे हुए हैं? तो ये पूरे हुए हैं आपके चौरा चौरी घटना को, ठीक है ना। 1922 में ये घटना घटित थी, हुई थी, ठीक है, फरवरी 1922 में। और इसके जो है 100 वर्ष पूरे होने पर जो है गोरखपुर जिले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या जारी किया? पोस्टल स्टैंप जारी किया है। किस संस्थान के शोधकर्ताओं ने एक बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल बनाया है जिसका उपयोग कहाँ पे किया जाएगा? तो इसका उपयोग फसलों को बैक्टीरिया और फंगल बीमारियों से बचाने के लिए किया जाएगा और यह जो है रासायनिक आधारित कीटनाशकों के विकल्प के रूप में किया जा सकता है। यानी कि जो आपका बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल है, जो पहले आप लोग केमिकल वाले कीटनाशक यूज करते थे, उनकी जगह पे अब आप बायोडिग्रेडेबल नैनो पार्टिकल का उपयोग कर सकते हैं। और इसे बनाया गया है किसके द्वारा? तो इसे बनाया गया है आईआईटी कानपुर के द्वारा। ओके, नेक्स्ट हमारा है कौन सा महिला जिला अस्पताल कायाकल्प पुरस्कार योजना के अंतर्गत शीर्ष अस्पताल बन गया है? तो कायाकल्प पुरस्कार योजना में जो है आपका जो मुजफ्फरनगर का क्या है, महिला जिला अस्पताल, ठीक है ना, ये आपका शीर्ष अस्पताल बन गया है। और जो है जिसे ये जो भी शीर्ष अस्पताल बनता है उसको क्या मिलता है, उसको 30 लाख रुपए भी प्रदान किए जाते हैं, ठीक है ना। तो इस, इस अस्पताल ने अपना कायाकल्प पूरा कर दिया, यानी कि पूरा पूरी तरह से ये चेंज हो गया है, हर तरह की सुविधाएं यहाँ पे उपलब्ध कर दी गई हैं। सौभाग्य योजना के तहत सौर विद्युतीकरण करने के मामले में उत्तर प्रदेश किस स्थान पे है? तो हमेशा आपको जो है डेली वाली जो क्लास होती है उसमें बताया गया कि सौर विद्युतीकरण में पहले नंबर पे आपका राजस्थान है, लेकिन उत्तर प्रदेश किस स्थान पे है? तो उत्तर प्रदेश इसमें तीसरे नंबर पे था, ठीक है ना। सौ यानी कि सौर ऊर्जा के माध्यम से बिजली पहुंचाने के मामले में उत्तर प्रदेश किस स्थान पे है? तीसरे नंबर पे। बत्तीसवां डॉक्टर हेडगेवार प्रज्ञा सम्मान किसे सम्मान प्रदान किया गया? तो ये डॉक्टर नीरजा माधव को प्रदान किया गया। डॉक्टर नीरजा माधव को पिछली वीडियो में भी बताया गया था कि जो आपका नारी शक्ति सम्मान होता है राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पे जो दिया गया था, वो भी जो है आरती राणा को मिला था, उत्तर प्रदेश की आरती राणा और नीरजा माधव को मिला था, ठीक है ना। तो इन्हें ये नारी सम्मान पुरस्कार भी मिल चुका है। इसके अलावा जो है बत्तीसवां हेडगेवार प्रज्ञा सम्मान भी इसे इन्हें जो है प्रदान किया गया। ओके, डीआरडीओ और आईआईटी दिल्ली ने उत्तर प्रदेश में कहाँ पर 100 किलोमीटर से अधिक फैले क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक, तो क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक एक क्या है, सुरक्षित संचार प्रणाली है, यानी कि कम्युनिकेशन सिस्टम है, सिक्योर्ड कम्युनिकेशन सिस्टम, ठीक है ना। और इसका सफलतापूर्वक प्रदर्शन कहाँ से कहाँ तक किया गया? तो प्रयागराज से विंध्याचल के मध्य 100 किलोमीटर से अधिक जो है क्वांटम की डिस्ट्रीब्यूशन लिंक का जो है सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया। कहाँ से कहाँ तक? तो प्रयागराज से विंध्याचल के मध्य। किसने किसने किया था? तो डीआरडीओ और आईआईटी दिल्ली ने किया था। ओके, नेक्स्ट हमारा है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ कहाँ से किया? तो ये उत्तर प्रदेश में आईआईटी कानपुर से, ठीक है ना। ब्लॉकचेन आधारित डिजिटल डिग्री का शुभारंभ किया गया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। कानपुर शहर में बनाए जा रहे मेट्रो ट्रेन प्रोजेक्ट की कुल लंबाई कितनी है? तो मेट्रो ट्रेन प्रोजेक्ट जो है इसकी कुल लंबाई होगी आपकी बत्तीस किलोमीटर और उसमें कुल उनतीस स्टेशन जो है शामिल हैं, ठीक है ना, उनतीस स्टेशन शामिल हैं। और अभी जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा इसका उद्घाटन भी किया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मेजर ध्यानचंद स्पोर्ट्स विश्वविद्यालय की आधारशिला कहाँ रखी? तो ये आपका स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी है, ठीक है ना, कॉलेज नहीं है, यूनिवर्सिटी है। और इसका जो है आधारशिला रखा गया कहाँ पे? मेरठ में। उत्तर प्रदेश मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहाँ पर एंटी टेररिस्ट स्क्वाड यानी कि एटीएस का जो है कमांडो ट्रेनिंग सेंटर की आधारशिला रखी? तो एटीएस के कमांडो ट्रेनिंग सेंटर की आधारशिला रखी गई आपके देवबंद सहारनपुर से, ठीक है। तो एटीएस का जो है commando training centre Deoband Saharanpur में पहला पहला जो है ये खोला जा रहा है। लोकसभा में रखे गए आंकड़ों के अनुसार भारत का शीर्ष सब्जी उत्पादक राज्य कौन बन गया है? तो सब्जी में जो है पहले नंबर पे आपका पहले था कौन सा? पश्चिम बंगाल। लेकिन अभी जो आपका नया आंकड़ा है इसमें जो है शीर्ष सब्जी उत्पादक राज्य आपका बन गया है उत्तर प्रदेश। और फलों के नंबर में पहले नंबर पे कौन है? तो ये आप लोगों को कमेंट करके बताना है कि फलों में जो है पहले नंबर पे कौन सा राज्य है। ओके, शीर्ष सब्जी उत्पादक कौन हो गया? तो वो आपका उत्तर प्रदेश है। शीर्ष फल उत्पादक आप लोग कमेंट करके बताएंगे। गौतम बुद्ध के स्थान लुम्बिनी को वाराणसी और सारनाथ से जोड़ने के लिए किस राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा जोड़ा जाएगा? तो लुम्बिनी को सारनाथ और वाराणसी से किस राष्ट्रीय राजमार्ग द्वारा जोड़ा जाएगा? तो ये जोड़ा जाएगा N H two two three के द्वारा, ठीक है ना। तो नेशनल हाईवे दो सौ तेईस के द्वारा लुम्बिनी को वाराणसी और सारनाथ के साथ जोड़ने का जो है काम चल रहा है। नेक्स्ट हमारा है हाल ही में परि, परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी के द्वारा उत्तर प्रदेश के तीन जिलों में बारह हज़ार नौ सौ इक्यासी करोड़ रुपए के कितने राष्ट्रीय राजमार्ग प्रोजेक्ट की घोषणा की गई है? तो देखिए अभी जो है नितिन गडकरी ने इसकी घोषणा की थी। तो कौशाम्बी में जो है आपके छः राष्ट्रीय राजमार्ग प्रोजेक्ट बनेंगे। ओके, अयोध्या में भी आपके कितने बनेंगे? तो अयोध्या में भी आपके छः राष्ट्रीय राजमार्ग प्रोजेक्ट बनेंगे, जबकि बस्ती में जो है आपके तीन जो है नेशनल हाईवे यानी कि राष्ट्रीय राजमार्ग प्रोजेक्ट बनेंगे, ठीक है। तो कौशाम्बी में छः है, अयोध्या में छः है और बस्ती में कितने? तीन, ठीक है। तो इसकी घोषणा किसने करी? तो नितिन गडकरी ने करी। बारह हज़ार नौ सौ इक्यासी करोड़ रुपए की ये सारी परियोजनाएं होंगी। अगला हमारा है केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने कहाँ पर गंगा नदी पर बनने वाले सिक्स लेन के 1200 मीटर लंबे ब्रिज की आधारशिला रखी? तो देखिए ये आपका श्रृंगवेरपुर धाम है, कहाँ पे है? तो ये आपके प्रयागराज में है श्रृंगवेरपुर धाम। यहाँ पर गंगा नदी पर जो है आपका छः लेन का और 1200 मीटर लंबा पुल जो है बनाया जाएगा। इसकी जो है आधारशिला किसने रखी? तो इसकी आधारशिला रखी है नितिन गडकरी ने। तो कहाँ पे? श्रृंगवेरपुर धाम, कौन सा जगह? प्रयागराज।
नेक्स्ट हमारा है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद उत्तर प्रदेश के किस गांव से संबंधित हैं? तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद उत्तर प्रदेश के किस गांव से संबंधित हैं? तो ये आपके परौंख गांव कानपुर देहात से संबंधित है। अभी हाल ही में जो है राष्ट्रपति चुनाव हुए हैं, तो हो सकता है ये वाला क्वेश्चन भी आपसे बन जाए, ठीक है ना। तो ये परौंख गांव कानपुर देहात के थे, उत्तर प्रदेश से संबंधित थे। उत्तर प्रदेश में बनाए जा रहे राम वन गमन मार्ग, और ये जो राम वन गमन मार्ग होगा ये किस नेशनल हाईवे का हिस्सा होगा? तो national highway seven seven thirty one A, ठीक है ना। तो नेशनल हाईवे सात सौ इकतीस ए का जो है हिस्सा होगा जो है राम वन गमन मार्ग। इसकी कुल लंबाई कितनी होगी? तो कुल लंबाई होगी 132 किलोमीटर, ठीक है ना। तो नेशनल हाईवे सात सौ इकतीस ए का हिस्सा होगा। और ये कहाँ से जो है कहाँ तक बनाया जाएगा? तो प्रतापगढ़ से प्रयागराज, फिर कौशाम्बी, फिर चित्रकूट, ठीक है। तो प्रयागराज, प्रतापगढ़ से जो है चित्रकूट तक इसे बनाया जाएगा। तो कौन कौन से जिलों से गुजरेगा? प्रयाग, प्रतापगढ़, प्रयागराज, कौशाम्बी और चित्रकूट तक ये जाएगा, ठीक है ना। तो राम वन गमन मार्ग यानी कि राम जो है जब वन किस रास्ते से गए थे वो जो है आपका बनाया जा रहा है। संघाई सहयोग संगठन की पहली सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी 2022-23 के लिए किसे बनाया जाएगा? तो संघाई सहयोग संगठन जो है प्रत्येक वर्ष अपनी एक जो है आपकी सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी घोषित करेगा। तो पहली बार जो है सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी किसे घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है उत्तर भारत के वाराणसी शहर को, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश के किस संस्थान के द्वारा विश्व का सबसे उन्नत प्रकार का आर्टिफिशियल हृदय, ठीक है ना, यानी कि आपका एडवांस आर्टिफिशियल हार्ट की बात हो रही है, तो एडवांस टाइप का आर्टिफिशियल हार्ट जिसका नाम रखा गया है हृदयांत्र। हृदयांत्र किसने विकसित किया है? तो हृदयांत्र विकसित किया है आईआईटी कानपुर ने, ठीक है ना। तो ये आपका एक एडवांस टाइप का आर्टिफिशियल हार्ट होगा, आईआईटी कानपुर ने विकसित किया है। नाम इसका क्या है? तो नाम है इसका हृदयांत्र रखा गया है। राष्ट्रीय लेवल का सिंथेटिक लॉन टेनिस और बास्केटबॉल कोर्ट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया? तो ये आपके नेशनल लेवल का है, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो सिंथेटिक लॉन टेनिस और बास्केटबॉल कोर्ट का उद्घाटन किया गया एमएलएनआर जो है Motilal Nehru institute of technology MNIT, कहाँ पे? प्रयागराज में। ओके, बहराइच में किस राजा की प्रतिमा का अनावरण किया गया था? तो ये भी आप याद रखेंगे कि राजा सुहेल देव की प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया था? ये आपके बहराइच में किया गया था। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना के कार्यान्वयन में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला पहले नंबर पर रहा? तो प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना में रेहड़ी पटरी वालों को दस हज़ार रुपये तक का लोन जो है उपलब्ध कराने से संबंधित योजना थी, ठीक है ना। और इसके कार्यान्वयन में उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला पहले नंबर पर रहा? तो वाराणसी जो है ये, ये जो है प्रधानमंत्री स्वनिधि कार्यक्रम के कार्यान्वयन में पहले नंबर पर रहा। उत्तर प्रदेश के कथक नर्तक पंडित बिरजू महाराज का निधन हो गया। और अगर आपसे पूछा जाए कि ये किस घराने से संबंधित थे, तो ये आपके लखनऊ घराने से संबंधित थे। कौन? पंडित बिरजू महाराज। पद्मश्री पुरस्कार विजेता डॉक्टर रमाकांत शुक्ल का भी अभी हाल ही में निधन हो गया। और इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो जो, जो आपके डॉक्टर रमाकांत शुक्ल थे उत्तर प्रदेश से संबंधित है और ये साहित्य के क्षेत्र से संबंधित थे। पद्मश्री पुरस्कार के विजेता भी थे। हाल ही में इनका क्या हो गया? निधन हो गया।
उत्तर प्रदेश में झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदल के क्या कर दिया गया? तो ये कर दिया गया है Veerangana Lakshmibai railway station. Okay. Uttar Pradesh सरकार ने जिले में नेपाल सीमा के पास स्थित चार गांवों को राजस्व गांव घोषित किया है। तो उत्तर प्रदेश ने चार गांवों को क्या घोषित किया है? तो राजस्व गांव घोषित किया है। और ये जो राजस्व गांव घोषित किए गए हैं ये किस जिले में हैं? तो बहराइच जिले में है, याद रखिएगा। बहराइच जिले के चार गांवों को जो है राजस्व गांव घोषित किया गया। और ये जो है तहसील कौन सी थी? तो मिहिनपुरवा तहसील थी। और गांव कौन कौन से हैं? तो भवानीपुर, टेढ़िया, ढाकिया और बिछिया। ठीक है, तो ये चार गांव हैं, भवानीपुर, टेढ़िया, ढाकिया और बिछिया। और ये जो है मिहिनपुरवा तहसील में किस जिले में? बहराइच जिले में है। और इन्हें जो है राजस्व गांव घोषित किया गया है। तो राजस्व lekhpal के लिए हो सकता है इंपॉर्टेंट हो जाए। नेक्स्ट हमारा है गणतंत्र दिवस परेड 2022 में उत्तर प्रदेश की झांकी को जो है सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी के रूप में चुना गया। तो सर्वश्रेष्ठ राज्य झांकी जो है गणतंत्र दिवस परेड 2022 में किसे चुना गया? उत्तर प्रदेश की झांकी को। और उत्तर प्रदेश की झांकी का विषय क्या था? तो इसका विषय था एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम। ठीक है ना, तो ये दोनों थे, ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना, तो इसका विषय इंपॉर्टेंट है। तो झांकी का विषय एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ धाम था। केंद्रीय पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने कहाँ पर तराई हाथी रिजर्व के गठन को सैद्धांतिक मंजूरी दी है? तो तराई हाथी रिजर्व के गठन को सैद्धांतिक मंजूरी दी गई है आपके लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश में। ठीक, तो तराई हाथी रिजर्व कहाँ से संबंधित है? लखीमपुर खीरी उत्तर प्रदेश से संबंधित है। अनुसूचित जाति के बच्चों को सिविल सर्विसेज की तैयारी कराने के लिए केंद्रीय मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने बीएचयू वाराणसी से डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र योजना की शुरुआत की। तो ये भी याद रखना कि किसके लिए, अनुसूचित जाति यानी कि एससी जो कैटेगरी के बच्चे हैं उनको सिविल सर्विसेज की तैयारी कराने के लिए आपके केंद्रीय मंत्री हैं ये आपके डॉक्टर वीरेंद्र कुमार और ये आपके सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। ठीक है ना, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री हैं। और डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्टता केंद्र योजना की शुरुआत की गई कहाँ से? बीएचयू वाराणसी से। ओके, पीवी सिंधु ने सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट के महिला एकल का खिताब जीत लिया। तो अभी जो है आपका पीवी सिंधु ने जीता क्या? सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय महिला सैयद सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट। और इसका आयोजन कहाँ पे किया जा रहा था? तो इसका आयोजन जो है लखनऊ उत्तर प्रदेश में ही किया जा रहा था। ठीक है, तो लखनऊ उत्तर प्रदेश में जो है पीवी सिंधु ने क्या जीत लिया? सैयद मोदी अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन टूर्नामेंट जीत लिया है। ओके, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में कितनी महिला प्रत्याशी चुनी गई हैं? तो उत्तर प्रदेश जो विधानसभा चुनाव हुए थे इसमें जो है कुल सैंतालीस महिला प्रत्याशी चुनी गई थी। और इन सैंतालीस महिला प्रत्याशियों में से मंत्री पद कितने को प्रदान किया गया? तो पाँच को जो है मंत्री पद प्रदान किया गया है। ओके, तो ये हमारे महत्वपूर्ण आपके करंट अफेयर्स थे उत्तर प्रदेश से संबंधित। ठीक, अगर आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को आप शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों तक, कोई भी exam की तैयारी कर रहे हो। वीडियो को आप लाइक कर चुके होंगे अगर आप यहाँ तक देख रहे हैं तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।